Hi friends, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए अब हम अपनी स्टोरी का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आ रही है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि ईबो जान को प्रपोज करता है और जान भी ईबो के उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेता है। दोनों साथ में एक हॉट नाइट स्पेंड करते हैं और जब दोनों सेटिस्फाई होते हैं तो एक दूसरे की बाहों में थक के सो जाते हैं। अब हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं। मॉर्निंग में दोनों की नींद खुलती है। दोनों एक दूसरे की बाहों में खुद को पाते हैं। तभी ईबो जान के फेस को टच करते हुए जान को गुड मॉर्निंग कहता है। जान भी ईबो की तरह स्माइल तरफ स्माइल करते हुए ईबो को गुड मॉर्निंग कहता है। ईबो जान के फोरहेड पे किस करता है। दोनों एक दूसरे को देखे जा रहे थे और स्माइल कर रहे थे। तभी ईबो जान से कहता है, जान। जान हम्म कहता है। तो ईबो कहता है, ईबो जान मैं चाहता हूँ अब तुम वापस मेरे साथ चलो। पता है सब तुम्हारा बहुत वेट कर रहे हैं, ब्रदर और तुम्हारे फ्रेंड्स, जानते हो तुम। तो जान कहता है क्या, पर मैं कैसे जा सकता हूँ? तो ईबो कहता है क्यों नहीं जा सकते? तो जान कहता है मैंने मिस्टर मो के साथ तीन साल का एग्रीमेंट किया है, उस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से मुझे तीन साल उनकी और उनकी कंपनी में कंपलसरी जॉब करना होगा। तो ईबो कहता है तुम्हें उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैंने मिस्टर मो से बात कर ली है। जान कहता है क्या? तो ईबो कहता है हाँ। तो जान कहता है कब कब? तो ईबो कहता है वो तुम्हें तुम्हें उससे क्या करना है, मैंने मिस्टर मो से बात कर ली है और मिस्टर मो भी इस चीज़ के लिए रेडी है, तुम जा सकते हो। जान कहता है ईबो, तो ईबो कहता है हाँ। वो एक स्माइल करता है ईबो की तरफ। दोनों उठते हैं, अपनी क्लॉथ पहनते हैं और उस होटल से बाहर आ जाते हैं। अब दोनों ईबो जान के अपार्टमेंट में थे। दोनों फ्रेश अप होते हैं, शावर लेते हैं, कपड़े पहनते हैं और रेडी होके ऑफिस निकलते हैं। दोनों ऑफिस जाते हैं तो मिस्टर मो जान को देख के एक स्माइल करते हैं। वो ईबो की तरफ देखते हैं और ईबो से कहते हैं ईबो मिस्टर वोंग। तो ईबो हम कहता है। तो वो मिस्टर मो ईबो से कहते हैं कि जान एक बहुत अच्छा लड़का है, तुम प्लीज़ उसका ख्याल रखना और हाँ उसे कभी भी सैड मत करना। ईबो हम कहता है।
जान भी मिस्टर मो के गले लग जाता है, क्योंकि मिस्टर मो सच में ईबो को जान को अपने बेटे जैसा ट्रीट करते थे। वो जान को जब से जान ने कंपनी ज्वाइन की थी, वो उसे बहुत प्यार करते थे। तभी ईबो मिस्टर मो से कहता है, मिस्टर मो, मैं चाहता हूँ जब हम दोनों मैरिज करें तो आप प्लीज़ वहाँ ज़रूर आइएगा। मिस्टर मो कहते हैं, बिल्कुल, मैं ज़रूर आऊँगा, ऐसा कहते हैं। और वो जान से कहते हैं, जान, कभी भी तुम्हें किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो तो तुम मुझे हमेशा कॉल करना। जान एक स्माइल करता है। जान की आंखें मिस्टर मो की इन बातों से थोड़ी नम हो गई थी, लेकिन फिर भी वह खुद खुद को संभालता है और मिस्टर मो की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है। तभी ईबो और जान वहां से निकलते हैं। दोनों वहां से निकल के सीधा एयरपोर्ट पहुंचते हैं। जान को बहुत अच्छा लग रहा था, फाइनली वो वापस चाइना जा रहा है, क्योंकि वो कभी भी चाइना छोड़ना नहीं चाहता था। उसके फ्रेंड्स वहां से वहां थे, उसका ब्रदर भी अभी वहीं था। तभी उसे याद आता है कि उसने कितने दिन से अपने ब्रदर से बात नहीं की। वो तो एकदम सैड हो जाता है। तभी ईबो कहता है, जान क्या हुआ? तो ईबो कह तो जान कहता है, मैंने चैंग से बात नहीं की। ईबो कहता है, क्या? तो वो कहता है, हाँ। वो जल्दी से अपना फ़ोन निकालता है और अपने ब्रदर को कॉल करता है। उसके ब्रदर जल्दी से फ़ोन पिकअप करता है और वो कहता है, गा आ, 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 आपने मुझे इतने दिन से कॉल नहीं किया, अब ठीक है ना? तभी जान कहता है, हाँ चैंग, मैं ठीक हूँ और मैं वापस चाइना आ रहा हूँ। चैंग ये सुनता है तो बहुत खुश हो जाता है। वो अपने ब्रदर से कहता है, ब्रदर मेरी भी स्टडी कंप्लीट होने वाली है और मैं भी जल्दी घर वापस आने वाला हूँ। तो जान बहुत खुश होता है। वो कहता है, ठीक है, मैं जैसे ही चाइना आता हूँ तुम्हारे पास आता हूँ, ऐसा कहता है। दोनों भाई थोड़ी देर बात करते हैं और फ़ोन कट कर देते हैं। तभी ईबो जान की तरफ देखता है। वो जान से कहता है, क्या चेंग को तुम्हारा नंबर और तुम्हारे बारे में पता है? तो जान ईबो की तरफ देखता है तो वो कहता है, वो उसे मेरा फ़ोन नंबर पता है, पर मैं कहाँ था ये उसे नहीं पता। ईबो कहता है, क्या? पर मैं जब चेंग से पूछने गया तो उसने मुझे बताया कि वो कुछ भी नहीं जानता, उसके पास तुम्हारा नंबर भी नहीं है। तो जान कहता है, क्योंकि क्योंकि मैंने उसे मना किया था कि आपको कुछ भी ना बताए। ईबो कहता है, जान तुम जानते हो ना मैं मैं कितना पागल हो गया था, मैं मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा।
जान कहता है आप छोड़िए ना, वो सब पुरानी बातें थी, अब अभी हम साथ में है ना, ऐसा कह के स्माइल करता है। ईबो जान को देखता है और एक स्माइल करता है। तो मन में सोचता है, इन सब का बदला तो मैं तुमसे लेके रहूंगा जान, तुम देखना तुमने मुझे कितना परेशान किया है। और एक डेविल से स्माइल करता है। जान कहता है ये क्या है? तो ईबो कहता है कुछ नहीं, मैं स्माइल कर रहा हूँ, ऐसा कहता है। दोनों फ्लाइट में बैठते हैं और कुछ घंटों बाद दोनों चाइना आ जाते हैं। जान चाइना आ तो गया था, लेकिन अब उसे जी और वैसा दोनों से मिलने में डर लग रहा था, क्योंकि वो जानता था जब से वो चाइना छोड़ के गया था उसने उस दिन से जी और वैसांग से बिल्कुल बात नहीं की थी। उसे नहीं पता था जी और वैसांग उसके साथ क्या करेंगे। उसकी धड़कन तो बहुत तेज थी। तभी वह ईबो से कहता है कि वो अपने हाउस जाना चाहता है, लेकिन ईबो कहता है बिल्कुल नहीं, तुम जानते हो ना तुम्हें अब लैंड मेंशन में ही रहना है, सॉरी वांग मेंशन में ही रहना है। तो जान कहता है क्या? तो ईबो कहता है हाँ, मैं मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं रख सकता, तुम्हें मेरे साथ ही रहना होगा। तो जान कहता है बिल्कुल नहीं, हाँ आप जानते हैं ना मेरा ब्रदर आने वाला है और मैं उससे क्या कहूँगा। ईबो कहता है तुम्हें उससे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, उसे हम दोनों के बारे में सब कुछ पता है। जान कहता है क्या? तो ईबो कहता है हाँ। जान के कैसे? तो ईबो कहता है क्योंकि मैं उससे हर मंथ मिलने जाता था, मुझे लगता था तुम कभी ना कभी तो उसे कॉल करोगे, उसे कुछ पता होगा, लेकिन फाइनली उसने मुझे तुम्हारे बारे में कुछ नहीं बताया। एक दिन उसने मुझसे पूछा कि आखिर मैं हर एवरी मंथ उससे मिलने क्यों आता हूँ, मेरा और तुम्हारा रिलेशनशिप क्या है। तो मैंने जैंग को बता दिया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें पसंद करता था, और मैंने उसको सारी बात बताई जो कुछ लिली ने किया। जान तो आंखें फाड़ फाड़ के बस जान के ईबो की तरफ देखे जा रहा था। वो अपने मन में सोचता है ये इंसान सच में कुछ भी कर सकता है, इसका कुछ नहीं हो सकता। वो कहता है आपने क्या किया, वो मेरे बारे में क्या क्या, क्या सोचेगा। मैं तो ईबो कहता है क्या सोचेगा क्या मतलब जान, क्या तुम उसे नहीं बताते हम दोनों के बारे में? तो जान कहता है मैं बताता, ऑफ कोर्स बताता, लेकिन ऐसे उसे आपसे पता चला है, मैं बताता, अब मैं क्या करूं? तो ईबो कहता है कुछ मत करो, चलो मेरे साथ मेंशन में। और उसके एग्जाम फिनिश होने के बाद वो भी हमारे साथ वांग मेंशन में ही रहेगा।
जान कहता है, क्या? तो ईबो कहता है हाँ समझ गए, ये मेरा लास्ट डिसीज़न है, अब मुझे और कुछ नहीं कहना। इतना कहता है और जान का हाथ पकड़ के गाड़ी में बिठा के उसे वांग मेंशन ले आता है। थोड़ी देर में ही कार जाके वांग मेंशन के सामने रुकती है। ईबो जैसे ही मेंशन को देखता है, उसे अपनी पुरानी सारी मेमोरीज याद आने लगती हैं। कैसे उस टाइम ईबो और जान रहते थे और लिली ने क्या किया। एक पल के लिए तो जान वहाँ ठहर सा जाता है। ईबो उसकी तरफ़ देखता है और उसे हक कर लेता है। वो जान से कहता है, जान ये तुम्हारा घर है, ये हमारा घर है, तुम्हें इतना ऑकवर्ड फील करने की ज़रूरत नहीं है। तुम पहले भी यहाँ रहते थे, मैं जानता हूँ जो कुछ हुआ उस वजह से तुम उन सब चीज़ों को भूलने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन मैं प्रॉमिस करता हूँ जान, लाइफ में आगे ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जान एक स्माइल करता है, ईबो जान का हाथ पकड़ता है और उसे अंदर ले जाता है। वो दोनों जैसे ही अंदर एंटर करते हैं, सामने हाइक्वान खड़े हुए थे। जैसे ही वो जान और ईबो को देखते हैं, एक स्माइल करते हैं। जान तो हाइक्वान को देख के एकदम शौक रह जाता है। वो ईबो की तरफ़ देख रहा था। ईबो कहता है, ब्रदर को सब पता है, मैंने ब्रदर को सब कुछ बता दिया था और ब्रदर ना ब्रदर ने ही मुझे तुम्हें प्रपोज करने का आइडिया दिया था। जान कहता है, क्या? ईबो कहता है, तुम इतना हर बात पे शौक क्यों हो जाते हो, ज़्यादा शौक होने की ज़रूरत नहीं है। ब्रदर को ब्रदर को हमारे बारे में सब कुछ पता है, समझे तुम? बेचारा जान वो तो एक ऑकवर्ड सी स्माइल करके हाइक्वान के पास जाता है। ईबो जल्दी से अपने ब्रदर के गले लग जाता है और अपने ब्रदर को टाइटली हग कर लेता है। उसके ब्रदर ईबो को इस तरह देखकर बहुत खुश थे, क्योंकि वो आज वो यही तो चाहते थे कि हमेशा उनका भाई खुश रहे। फाइनली आज उनका भाई बहुत खुश है। उधर जान जान भी उनके ब्रदर को देखता है और वो कहता है, लेकिन तभी हाइक्वान कहते हैं, जान क्या तुम मेरे गले नहीं लगोगे? जान शॉकिंगली उनकी तरफ़ देख रहा था। वो एक स्माइल करते हैं, तभी वो जान का हाथ पकड़ता है और उन्हें उधर खींच लेता है। तीनों हग करते हैं। जान बहुत खुश था, क्योंकि जान जानता है हाइक्वान कितने अच्छे पर्सन है, क्योंकि उन वो इतने अच्छे पर्सन है, बहुत ज़्यादा। जान इस बात को अच्छे से जानता है। जान उनके वो हाइक्वान जान और ईबो को देखते हैं और दोनों को देखकर बोलते हैं, मैं आज सच में तुम दोनों के लिए बहुत खुश हूँ। और जान कभी भी जो गलती तुमने लास्ट टाइम की प्लीज़ हम मत करना, ऐसे कभी भी ईबो को छोड़ के नहीं जाना। तुम जानते हो तुम्हारे जाने के बाद ईबो की हालत कैसी हो गई थी। जान बस अपने ब्रदर की तरफ़ देखे जा रहा था, वो कुछ भी नहीं कह पाता।
ईबो कहता है, ब्रदर छोड़िए ना, अब कुछ नहीं, अब जान हमारे पास है ना। दो तीनों स्माइल करते हैं। तभी हाइक्वान कहते हैं, तुम दोनों जाओ, फ्रेश हो जाओ, मैंने मेरे से कह के ब्रेकफास्ट सॉरी स्नैक्स रेडी करवा दिए हैं, तुम दोनों को भूख लगी होगी ना। वो दोनों हम कहते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। मेड भी खाना रेडी कर रही थी दो सबके लिए, क्योंकि इवनिंग के फाइव क्लॉक हो रहे थे, सब लोग बहुत भूखे थे। वो दोनों जाते हैं, थोड़ा फ्रेशन अप होते हैं। ईबो जान से कहता है, जान। जान कहता है हूँ। ईबो कहता है, तुम खुश हो ना? जान कहता है, हाँ मैं बहुत खुश हूँ, मैं मैं कभी आपको छोड़ के जाना नहीं चाहता था, लेकिन वो सब कुछ हुआ शायद इस वजह से। तभी जान की नज़र उस बेड पे पड़ती है। जान वो बेड देखता है तो उसे फिर से लिली की वो सारी बातें, वो जो उसने देखा था वो याद आने लगता है। तभी वो कहता है, जान क्या सोच रहे हो? जान कहता है, कुछ नहीं। तभी वो कहता है, जान तुम्हें कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ हम दोनों का है और हम दोनों ही यहाँ रहेंगे, समझे तुम? जान एक स्माइल करता है, ईबो जान को हक करता है। दोनों थोड़ी देर ऐसे ही रहते हैं, फिर नीचे आ जाते हैं। तीनों मिलकर ब्रेकफास्ट करते हैं, सॉरी थोड़ा स्नैक्स खाते हैं और बातें करने लगते हैं। तभी ईबो का फ़ोन आता है और ईबो उठकर वहाँ से चला जाता है। तभी हाइक्वान जान को देखते हैं और जान से कहते हैं, जान तुम्हें ऐसे नहीं जाना चाहिए था। जान ब्रदर की तरफ देख रहा था, वो हाइक्वान से कहता है, सॉरी ब्रदर। तभी हाइक्वान कहते हैं, जान तुम्हारा डिसीजन सही नहीं था, तुम नहीं जानते तुम्हारे जाने के बाद ईबो कैसा हो गया था। ईबो के चेहरे पर जाने कब से मैंने स्माइल नहीं देखी, पता है हम तो उसको हंसता हुआ देखने के लिए तरस गए थे। उसे इतना गुस्सा आता था, छोटी छोटी बातों पे चिढ़ जाता था। उसका वो रूड बिहेव और ज़्यादा रूड हो गया था। हम सबको तो डर लगता था कि अगर तुम नहीं मिले तो पता नहीं ये क्या कर लेगा। फाइनली तुम उसके पास हो जान, कभी भी ऐसी गलती मत करना। जान हम कहता है और ईबो के ब्रदर को सॉरी कहता है। हाइक्वान भी एक स्माइल करते हैं और तभी वहाँ ईबो आ जाता है। ईबो अपने ब्रदर की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है। वो सभी लोग थोड़ा थोड़ा खाते हैं। फिनिश होने के बाद उसके ब्रदर कहते हैं, जाओ तुम थोड़ा रेस्ट कर लो। दोनों हम कहते हैं, अपने रूम में आ जाते हैं। दोनों एक दूसरे को दोनों बेड पे लेट जाते हैं और एक दूसरे को कडल करके ऐसी ही बातें करने लगते हैं। अब फ्रेंड्स हम सीधा मॉर्निंग का सीन देखते हैं। जा ईबो रेडी हो गया था। वो जान से कहते हैं, जान उठो, तुम्हें ऑफिस नहीं चलना? जान कहता है, क्या ऑफिस पर कहाँ? तभी जान ईबो कहता है, क्यों, तुम्हें अपनी कोरियर कंपनी में ज्वाइन करना है तो वहाँ करो, अगर तुम वान कॉर्पोरेशन में काम करना चाहते हो तो वान कॉर्पोरेशन में कर लो। जान कहता है, पहले मैं अपने ब्रदर से मिलने जाना चाहता हूँ। तो ईबो कहता है, ठीक है, तुम अपने ब्रदर से मिलने जाना चाहते हो तो ठीक है, आज तुम घर पे रहो, अपने ब्रदर से मिलो, तो हम शाम को मिलेंगे, मुझे एक ज़रूरी मीटिंग है तो मुझे जाना है। जान हम्म कहता है, क्योंकि सच तो ये था जान कहीं जाना ही नहीं चाहता था। जान जी और वैसा दोनों के दोनों से कैसे नजरें मिलाएगा, वो तो जी के सवालों से ही बचना चाहता था। वो सोचता है पहले मैं खुद को प्रिपेयर तो कर लूँ जी और वैशांग के लिए, वो दोनों मेरा मर्डर ही कर देंगे, ऐसा मन में सोचता है। ईवो उसकी तरफ एक स्माइल करता है और जान के फोरहेड पे किस करता है और वहाँ से चला जाता है। जान भी थोड़ी देर बेड पे ऐसे ही लेटा रहता है, फिर वो भी उठता है, फ्रेशन अप होता है, रेडी होता है और वो भी बाहर निकल जाता है। वो सीधा अपने ब्रदर से मिलने जाता है। वो अपने ब्रदर से जैसे ही मिलता है उसका ब्रदर बहुत खुश होता है और उसे टाइटली हग कर लेता है। चैंग कहता है, गा मैंने आपको कितना मिस किया। तो जान कहता है, मैंने भी तुम्हें बहुत मिस किया। दोनों काफ़ी टाइम तक दूसरे से बातें करते हैं। तभी चैंग इबो जान की तरफ देखता है और जान से कहता है, आप मिस्टर वोंग को जानते हैं गा? जान तो एकदम साइलेंट हो जाता है। वो चैंग को क्या कहे? वो चैंग से कहता है, चैंग मैं वो। तभी चैंग कहता है, गा आपको इतना कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, मुझे सब पता है, मुझे मिस्टर वोंग ने सब कुछ बता दिया था। जान कहता है, क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? तो जान ये चैंग कहता है, बिल्कुल नहीं, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ, पर मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैंने देखा है मिस्टर वोंग आपसे बहुत प्यार करते हैं। तभी ईबू जान एक स्माइल करता है और कहता है, हम्म मैं जानता हूँ। तभी चैंग कहता है, पता है वो हर मंथ मुझसे मिलने आते थे, मेरे लिए जितना ज़रूरतों का सामान था वो सब लेके आते थे, उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा ब्रदर आपके बाद। मैं कई बार तो सोचता था कि आखिर वो इतना मेरा ख्याल क्यों रखते हैं, लेकिन जब उन्होंने मुझे सच बताया तो मैं एक पल के लिए तो पूरा शौक ही हो गया, क्योंकि ब्रदर आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया। तो वो कहता है, सॉरी।
जान सॉरी कहता है। जान कहता है चेंग सॉरी, नेक्स्ट टाइम से मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा। तभी चेंग एक स्माइल करता है। दोनों ब्रदर थोड़ी देर बात करते हैं। फाइनली जान वहाँ से वापस वांग मेंशन में आ जाता है। तभी वो आता है, वो देखता है कि वो तब तक नहीं आया था। वो फ्रेशन अप होता है और रूम में बैठ जाता है। उधर जी और हेसांग को भी पता चल जाता है कि जान वापस आ गया है। वो दोनों बहुत खुश थे, लेकिन जान से बहुत गुस्सा। तो फ्रेंड्स देखते हैं कल क्या होगा। बाय बाय। तो नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे। Bye bye, take care.